राहुल राजभर से अब मेरा सवाल है। राहुल राजभर, मतलब इस मामले में वाकई ये हैरान करती हैं बातें, bjp का डेलीगेशन चला गया, ऐसे में तो सबसे फिर होना चाहिए ना, उम्मीद सबसे की जानी चाहिए। आप भी जाते, Rahul Gandhi और प्रियंका गांधी, बेटी बचाओ की आप बात करते हैं, लड़की हूं लड़ सकती हूं कि आप लोगों ने नारा दिया था, तो सबसे पहले तो आप लोगों की पार्टी को वहां पर होना चाहिए था। कहाँ है Congress?
नहीं, देखिए, Congress बराबर इस बात को कह रही है और डेलीगेशन भी हमारा जा रहा है। हम इस बात को बराबर कर रहे हैं कि जो भी अपराधी है उसको सजा मिलनी चाहिए। ये हम कहाँ कह रहे हैं कि आप अपराधी को बचा लो, हम तो बार-बार ये कह रहे हैं कि जो उसमें अपराधी है, जो उसमें आरोपी है, उसको जांच पड़ताल करो और बाकायदे अच्छे से जांच पड़ताल करो। और देखिए, इसमें तो भारतीय जनता पार्टी, देखिए लॉ एंड ऑर्डर तो भारतीय जनता पार्टी की है ना, उसको क्यों 25 दिन दौड़ाया गया, क्यों जो है भटकती रही दर दर की उसके साथ जो घटना हुई है उसका एक FIR दर्ज हो जाए। मैं आपको और भी घटनाएं इसी बनारस और बनारस के बगल की मैं बताऊंगा। अब यही बना देखिए पुलिसिंग किस तरह से काम करती है, भारतीय जनता पार्टी का पुलिस सिस्टम कैसे वर्क करता है और कैसे अपराधियों को बचाता है। बनारस में एक महिला जो लगातार कई लगभग
ayodhya के को छोड़ के सारे एग्जाम्पल इनके पास हैं।
अरे भाई, हम कह रहे हैं कि उस अपराधी को आप छोड़ दीजिए, आप बेवजह बात को क्यों घुमाते हैं मनीष शुक्ला जी? आप अपराधी उसको सजा दीजिए, कौन कह रहा है कि आप उसको बचाइए? मैं कह रहा हूं कि भारतीय जनता पार्टी की लॉ एंड ऑर्डर इतनी खराब है कि अपराधी को महीनों महीनों दौड़ना पड़ता है FIR कराने के लिए। इसी चंदौली में, अलीनगर में, अलीनगर थाना की मैं बात कर रहा हूं, पता लगा लीजिएगा, वहां पे एक बैकवर्ड लड़की के साथ रेप होता है, थाने जाती है FIR कराने के लिए, थाना पे मौजूद जो सिपाही है उसको थप्पड़ मारता है, थप्पड़ मार के भगा देता है, लड़की की हालत बहुत खराब हो जाती है, हॉस्पिटल में एडमिट कराना पड़ता है, तब जाके उसके खिलाफ जो अपराधी खिलाफ FIR दर्ज होता है। और इसी बनारस में एक महिला के साथ वीडियोग्राफी उसकी की गई, नग्न वीडियोग्राफी की गई, फोटोग्राफी की गई, उसको सर्कुलेट किया गया। मैं उस मामले को देख रहा हूं और लगातार लगभग महीना भर हो गया है, FIR दर्ज नहीं है। हम लोग जो है कचहरी पर जाके जो जिले की महिला विभाग की जो अधिकारी है उनसे मैंने कंप्लेन किया, उन्होंने महिला थाना अध्यक्ष को डांटा, उसके बावजूद भी
चलिए, बहुत अच्छी बात है राहुल जी, आप इस मामले में इतना अपना कंसर्न जाहिर कर रहे हैं और मनीष जी से सवाल पूछ रहे हैं।
नहीं,
मनीष जी उसका जवाब देंगे, मुझे उम्मीद है। एक सवाल छोटा सा मेरा बता दीजिए, एक छोटे से सवाल का जवाब जो यहाँ पर वरिष्ठ पत्रकार मेरे साथ हैं विजय त्रिवेदी जी ने एक बहुत अच्छी बात यहाँ पर कही थी कि यहाँ आरोपी को सजा मिलने के साथ साथ ये भी बहुत जरूरी है और सबसे ज्यादा जरूरी है कि उस बच्ची के परिवार के साथ आप लोग खड़े रहें। आप लोग जाएंगे या नहीं जाएंगे मुझे बता दीजिए। राहुल, आप सुन भी रहे हैं या सिर्फ अपनी बोल रहे हैं?
जिसके पास
आपने सुना मेरा सवाल तो उसका जवाब दीजिए, फिर आपका सवाल मैं मनीष शुक्ला जी से जवाब लेती हूं।
मैं सुन रहा हूं, अगर आपकी बात मैं बताइए, मैं सुन नहीं पाया, मैं बताइए अपनी बात पूरी।
आप लोग परिवार के साथ खड़े भी हैं या नहीं? क्योंकि bjp का डेलीगेशन पहुंचा है, उस पर तो आपने सवाल खड़ा कर दिया, आप लोग जा रहे हैं कि नहीं जा रहे हैं?
परिवार के साथ क्यों नहीं खड़ा होंगे हम? क्यों नहीं खड़ा होंगे बताइए? आप सवाल से मैं आपसे सवाल कर रहा हूँ, क्यों नहीं?
नहीं, मेरा सवाल मुझ पे ही मत डालिए ना। आप लोग जा रहे, प्रियंका गांधी, Rahul Gandhi जा रहे हैं कि नहीं जा रहे हैं उस परिवार के साथ खड़े होने के लिए?
नहीं नहीं, Congress पीड़िता के साथ है, Congress परिवार पीड़िता के साथ है। हम इस बात की मांग करते हैं कि जो भी अपराधी है उसको सजा मिलनी चाहिए, उसके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए और सरकार अपने लॉ एंड ऑर्डर और पुलिसिंग सिस्टम को सुधारे।
ठीक है मनीष जी, अब इसका जवाब आप दीजिए।
केवल
मनीष शुक्ला।
शिरीन जी, इतनी बड़ी घटना पर Rahul Gandhi, प्रियंका वाड्रा का बयान तक नहीं आया और इनकी हिम्मत नहीं है कि वहां जाएं। akhilesh yadav की अनुमति के बिना Congress ayodhya नहीं जा सकती है। और इनसे पूछिए ना कि आखिर नार्को डीएनए की मांग क्यों हो रही है? लड़की झूठ बोल रही है, उसकी मां झूठ बोल रही है इतनी बड़ी घटना पर। akhilesh yadav कहना चाहते हैं कि अगर कोई इस तरह की घटना कहीं हो तो पहले उसका डीएनए टेस्ट हो किसी भी महिला का, उसका नार्को टेस्ट हो, उससे उसको न्यायालय के पास जाए, तब एफआईआर दर्ज हो, तब कार्रवाई शुरू हो। ये क्या बात ये लोग कर रहे हैं। और मुझे तो नाहिद लारी खान पर अफसोस हो रहा है कि महिला होकर महिला का दर्द नहीं समझ रही, इतनी क्या आपके ऊपर आफत है। और हमको नहीं लगता कोई मुसलमान नाराज होगा रेपिस्ट के ऊपर कार्रवाई करने से। आप लोगों ने आइकॉन बनाकर रख दिया है, मुख्तार आपके आइकॉन है, अतीक अहमद आपके आइकॉन है। अरे एपीजे की बात करिए आप, तमाम ऐसे आइकॉन है, उनको लेकर आगे बढ़िए। मीर अब्दुल हमीद की बात करिए, लेकिन ये Moid Khan आइकॉन है कि उसके खिलाफ बोल देंगी तो पूरा वोट आपका चला जाएगा, तो इससे ऊपर उठना पड़ेगा।
ठीक है,
और उत्तर प्रदेश में योगी आदित्यनाथ की सरकार में महिला अपराधों को छोड़ा नहीं जाएगा, कार्रवाई हो।
और ये बुलडोजर हर जगह क्यों नहीं पहुंच पाता, ये सवाल आपसे भी मेरा है। पर नाहिद, मैं आपके पास आती हूँ, एक एक कमेंट मैं जरा अपने दोनों वरिष्ठ पत्रकारों से ले लूं। विजय जी आपसे शुरू करते हैं। अब इस मामले में ये डीएनए टेस्ट और नार्को टेस्ट की जो मांग की जा रही है सर, मतलब ये भी एक राजनीति का हिस्सा है या फिर इसे आप कैसे समझ रहे हैं?
आपने इतनी बहस कर ली, आप इतना साफ साफ सवाल पूछ रहे हैं, सब लोग राजनीति कर रहे हैं ना, इसमें राजनीति, नार्को टेस्ट और या जो भी है वो तो लीगल प्रोसेस में होगा। मैं फिर से उसी बात पर जोर दे रहा हूँ कि जो मैं तो उम्मीद करता था क्योंकि ayodhya का मसला है और ayodhya में समाजवादी पार्टी के सांसद हैं, उनको सबसे पहले वहाँ पीड़ित के पास जाना चाहिए था, उनको योगी आदित्यनाथ जी को फोन करना चाहिए था, मुलाकात करनी चाहिए थी कि साहब मेरे इलाके में ये घटना हो गई है, इस पर क्यों नहीं आप कार्रवाई कर रहे।
ठीक है जी सर।
सबसे बड़ी बात यह है ना, और उनसे पूछना चाहिए था 75 दिन में क्यों नहीं कार्रवाई हुई है इस पर। मनीष शुक्ला जी इस बात का तो जवाब दें कि भाई 75 दिन से कार्रवाई क्यों नहीं हुई वहां पर, और क्यों बलात्कार की पीड़ित महिला को चीफ मिनिस्टर के पास पहुंचकर ही न्याय मिलेगा, ये कौन सा लॉ एंड ऑर्डर है?
हाँ ठीक है सर। सर नाहिद का मैं एक जवाब लूंगी इस पर, लेकिन शरद जी एक कमेंट आपका भी इस पर।
विजय त्रिवेदी जो कह रहे हैं बिल्कुल परफेक्ट बात है, और ये कार्रवाई न होने से ये दर्शाता है कि मंशा में कहीं ना कहीं खोट है। ये ऑब्जेक्टिविटी नहीं है कि जो भी गलत हो रहा है, कोई भी कर रहा है, आप उसके खिलाफ कार्रवाई करिए। तो एक इंप्रेशन ये बन चुका है कि अगर किसी भी मामले में आरोपी मुसलमान है तो ओवरड्राइव पे चली जाती है सरकार, और वही तरीके का मामला जब किसी नॉन मुस्लिम के खिलाफ होता है या खासतौर से अगर वो bjp से कनेक्टेड होता है तो सरकार ठंडी पड़ जाती है।
चलिए सर, एक एक वक्त कम है, मैं एक एक कमेंट ले लूं।
और पुलिस में इतना करप्शन है, पुलिस में इतना करप्शन है कि कंट्रोल।
मनीष जी और नाहिद से कमेंट ले लूं मैं। मनीष जी पहले आपसे सवाल, 10 सेकंड में अपना जवाब दीजिएगा, फिर नाहिद लारी।
जी, क्या सवाल है?
वो कह रहे हैं कि इस मामले में आप लोगों का बुलडोजर भी दरअसल देखकर ही जाता है कहां जाना है और कहां नहीं, और कार्रवाई भी ऐसे ही होती है।
बुलडोजर का जीपीएस ही करवा लो ना।
नहीं देखिए, ये तो लगातार आरोप लगाते रहे। जो लोग अपराधी, बलात्कारी, माफियाओं के समर्थक हैं, जब जब हमारी सरकार ने कार्रवाई की, जी वो जात छूट गई, जी वो जात पकड़ी गई, वो धर्म पकड़ा गया, तो क्या हम akhilesh yadav की तरह आतंकियों को छोड़ दें कि धार्मिक सद्भाव बना रहेगा?
ठीक है, ठीक है नाहिद लारी, ठीक है नाहिद लारी, वक्त कम है सर, जल्दी से नाहिद लारी का
इस रेपिस्ट को छोड़ दें कि धार्मिक सद्भाव बना रहेगा?
नहीं, देखिए, विश्व के सबसे बड़े रेपिस्ट आसाराम बापू के चेले हैं ये bjp के बड़े से लेकर छोटे नेता, इसलिए आप इनसे महिलाओं के प्रति संवेदनशीलता की उम्मीद नहीं लगा सकते।
कमेंट।
और बार बार जो अवधेश जी की बात करें तो अवधेश प्रसाद जी तो निश्चित रूप से जाएंगे, और जो पत्रकार अवधेश जी के जाने की बात करें तो उन्होंने ये क्यों नहीं कहा कि नरेंद्र जी जो बनारस के सांसद हैं वो बीएचयू के छात्रा के साथ जो bjp के गुंडों रेपिस्टों ने रेप किया था वो क्यों नहीं गए?
आप यहाँ भी ये कहेंगे कि वो नहीं गए तो फिर हम क्यों जाएं। ठीक है, चलिए मेरे पास वक्त इतना ही था।
नहीं तो प्रधानमंत्री।
बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का हमारे साथ जुड़ने के लिए और इस चर्चा में शामिल होने के लिए।
जैसे ही घड़ी का कांटा दोपहर 2:30 पे आए, बबीता जी का दिल सास बहू साजिश के लिए मचल जाए। और ये है इनकी बहू। पूरे दिन ऑफिस की टेंशन हो जाए गॉन जब ये करें अपना फेवरेट शो फ्री टाइम पे ऑन। इनकी तरह आप भी देखें अपना फेवरेट शो अपने टाइम पर और डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइव ऐप अपने स्मार्ट टीवी पर।
ABP news आपको रखे आगे।